Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Pharma Stocks में आपने देखा होगा पिछले एक दो महीने में खूब पैसा पंप किया है और जबरदस्त उछाल भी इन स्टॉक्स ने देखा दिखाया आपको। और इतना पैसा क्यों लगाया गया, चलिए देखते हैं। एक बड़े स्टॉक के आज क्वार्टरली नतीजे आए हैं, वो नतीजे कुछ सिग्नल आपको देंगे कि क्यों इतना पैसा यहाँ पे लगाया गया है। क्योंकि पिछले चार सालों में फार्मा की हालत बहुत खराब थी, लेकिन वो हालत में एकदम सुधार आना कोरोना की वजह से, भाई डिमांड है तो सुधार तो आएगा ही, इसीलिए पैसा भी पंप किया गया। और इस स्टॉक के नतीजे हमको और कुछ यहाँ पे सिग्नल देंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और टेक्निकल एनालिसिस के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। DEMAT account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उनको क्लिक करके DEMAT account जरूर ओपन कीजिए। और मैं फिलहाल आपको लेके जा रहा हूँ स्टॉक की तरफ, जिसका नाम यहाँ पे देखिए है Cipla लिमिटेड। Cipla बहुत बड़ी कंपनी है फार्मा सेक्टर की, हर कोई जानता है। और आज की डेट में अगर मैं Cipla का कारोबार देखूं तो 61 लाख शेयर्स यहाँ पे ट्रेड हुए, जिसमें ऑलमोस्ट मैं कहूंगा सेवेंटी, सेवनटीन परसेंट के आसपास की डिलीवरी देखने को मिली। अब आपको हो गया ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अब बहुत अच्छी बात वाली बात क्या है, इसके जंप को देखोगे वो ज्यादा अच्छी बात आपको लगेगी। देखिए 732 पे अभी ये ट्रेड कर रहा है और अगर आप देखो यहाँ पे ऑलमोस्ट, आ, मैं कहूंगा इसने पिछले दो तीन महीनों के अंदर बहुत जबरदस्त जंप दिखा है। लेकिन मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज देखोगे तो प्राइस इतनी तेजी से बढ़ा है कि आज की डेट में इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन ऑलमोस्ट 58,000 करोड़ के पार है। अब कंपनी के ऊपर ना के बराबर का डेट है। प्रॉफिट ग्रोथ Cipla का बहुत ही जबरदस्त 32% का प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का एवरेज है। जहां पे Pharma Stocks की हालत खराब थी वहां पे Cipla का प्रॉफिट ग्रोथ आप बहुत ही बढ़िया देख पा रहे हो। तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर मैं इसको कहूंगा। लेकिन आज जो नतीजे आए हैं पहले उसके बारे में बात करते हैं, फिर बाकी डिटेल्स जानेंगे। आज जो नतीजे आए हैं, आज फ्राइडे है, यानी कि अब जो मार्केट ओपन होगी तो मंडे को ही ओपन होगी, तो इसका जो भी असर है वो मंडे को देखने को मिलेगा। छह बजे के आसपास ये नतीजे आए हैं और नतीजों को जरा ध्यान दीजिए। देखिए नतीजों पे बात करेंगे और यहाँ पे जो नंबर्स है, अगर मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लेता हूँ आपके लिए, ये सारे कंसोलिडेटेड नंबर्स है, करोड़ में फिगर्स है जिनकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे देखिए। और स्टार्ट करूंगा रेवेन्यू से, टोटल इनकम, क्योंकि मैं यहाँ पे डिटेल में आपको बताने की कोशिश करता हूँ ताकि क्योंकि सारे नंबर करोड़ में और आप समय एंड टू एंड जो है चीजों को समझ पाएं और रिलेट कर पाए। देखिए नतीजे कुछ इस तरीके से हैं। टोटल इनकम जो मुझे देखने को मिली है यहाँ पे four thousand, four hundred eleven crore की, जो कि नंबर काफी अच्छा लग रहा है पिछले साल के कंपैरिजन में। पिछले साल जून में कितना था, 4067 करोड़, तो यानी कि सीधे सीधे बढ़िया इजाफा। यहाँ पे जैसे कंपनीज की आपने देखा होगा कि हालत खराब थी, यहाँ पे फार्मा की इस कंपनी ने बहुत ही पॉजिटिव रेवेन्यू दिखाया है। अब रेवेन्यू पॉजिटिव है तो एक्सपेंसेस, अगर एक्सपेंसेस के बाद जो है फिर आती है आपकी प्रॉफिटेबिलिटी, तो ओवरऑल चाहे आप रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की बात करें, टोटल रेवेन्यू की बात करें, लेकिन profit and loss before the tax आप देखिए, क्योंकि एक्सपेंसेस 3400 करोड़ से बढ़ के 3600 करोड़ चले गए हैं। तो profit and loss before tax में कहूंगा जो कि 662 करोड़ से 799 करोड़ है। पॉजिटिविटी जरूर प्रॉफिट बिफोर टैक्स में देखने को मिली है। और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं यहाँ पे कितना इजाफा देखने को मिला है। तो देखिए ये इजाफा आप देख पा रहे हो कि 447 करोड़ से ये प्रॉफिट बढ़ के 566 करोड़ हो गया, 100 करोड़ से ज्यादा की तेजी। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिविटी मैं इसको कहूंगा। ऐसे टाइम पे जब चीजों की हालत खराब है, ये स्टॉक्स डिमांड में है, तो इसीलिए इनके ऊपर पैसा खूब लग रहा है। अभी सिचुएशन पैसा कितना लग रहा है वो शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे। फिलहाल आप अर्निंग पर शेयर को देखिए किस तरीके से अर्निंग पर शेयर में तेजी आपको देखने को मिली। अब अर्निंग पर शेयर के बाद हम चलते हैं जरा शेयर होल्डिंग पैटर्न को समझने की कोशिश करते हैं Cipla के। तो Cipla के शेयर होल्डिंग पैटर्न को जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, चौंकाने वाले नतीजे डीआईआई की तरफ से। आप भाई आप देखें कि डीआईआई ने यहाँ पे ये मान के चलिए कि जो होल्डिंग बढ़ाई है ना, वो आज से नहीं, होल्डिंग बढ़नी स्टार्ट हो गई थी जून 2019 से, यानी कि पिछले साल से ही ये होल्डिंग लगातार बढ़ती गई देखिए, और आज की डेट में कहाँ चली गई है। और अगर मैं बात करूं एफआईआई, एफआईआई ने जून 2019 से होल्डिंग कम करनी शुरू कर दी थी, जो कि अब दोबारा से बढ़ानी शुरू की है। तो देखिए जहां पे डीआईआई ने बढ़ानी स्टार्ट करी थी, वहां पे एफआईआई ने कम करनी स्टार्ट करी थी Cipla में होल्डिंग। लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट जो है वो हम इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग के पिछले पुराने डाटा को देखते हैं, खास करके म्यूचुअल फंड्स के, फिर देखेंगे फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर के। देखिए जरा ज्यादा क्वार्टर्स का नहीं, पिछले तीन क्वार्टर्स के डाटा को ही आप देख लो, या फिर पिछले साल जून के हिसाब से देखिए, मार्च 2019 में ये मात्र 10% की होल्डिंग थी, ये बढ़ के 11% होती है जून में, सितंबर में ये 13% होती है, दिसंबर में ये 16% होती है। जरा इस डाटा को देखेंगे और फिर चार्ट में इनका जो है एनालिसिस देखेंगे कि कहाँ किस हिसाब से पड़ी है क्वार्टर्स में। लेकिन मार्च 2020 में बहुत तेजी से जंप हुआ और जून के टाइम पे Cipla पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। देखिए जून के टाइम में Cipla में आप देख पा रहे हो कि कई लाख शेयर्स म्यूचुअल फंड वालों ने प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे करी है। तो ओवरऑल जो डेटा है, और अब मैं आपको लेके चलूंगा देखिए फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों की तरफ। फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशकों का डेटा देखते हैं कि वो हमको क्या बता रहा है, यानी कि F P I, F I I. देखिए ये देखिए फॉरेन पोर्टफोलियो निवेशक, जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे किस तरीके से इन्होंने डाटा को कम किया है। जून 2000 अपने होल्डिंग कम की है जून 2019 से 25% के आसपास से 23%, 20%, 17%, लेकिन जून में इन्होंने अपने शेयर्स जो है बढ़ाए हैं। देख सकते हो आप, देखिए 18% के आसपास ये चले गए हैं। रिटेल निवेशकों को एक नज़र देखते हैं, फिर उसके बाद हम चलेंगे यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस पार्ट पे रिटेल निवेशकों की होल्डिंग में यहाँ पे देखना चाहूँगा और आपको बताना चाहूँगा। देखिए रिटेल निवेशक Cipla में तीन लाख से ज़्यादा रिटेल निवेशक इन्वेस्टेड है। तो डाटा को जैसा कि आप देखोगे तो आप कहोगे यहाँ पे किस तरीके से रिटेल निवेशकों की होल्डिंग बढ़ी या कम हुई है, पिछले तीन क्वार्टर के डाटा को देखते हैं, समझते हैं। देखिए सबसे पहले सितंबर 2019 रिटेल निवेशकों के पास मात्र बासठ, मैं कहूँगा छह करोड़ चौबीस लाख शेयर्स थे। उसके बाद ये दिसंबर में कम होते हैं और उसके बाद मार्च में और कम हो जाते हैं, लेकिन जून में इन्होंने खरीदारी कर रखी है। जून में रिटेल निवेशकों ने शेयर्स अच्छे खासे खरीदे हैं। ये मान के चलिए कि ऑलमोस्ट चालीस लाख शेयर्स यहाँ पर रिटेल निवेशकों ने Cipla में खरीदे हैं जून के क्वार्टर में। अब मैं आपको टेक्निकल एनालिसिस पर लेके जाऊंगा, यहाँ पे कुछ समझने की कोशिश करते हैं टेक्निकल एनालिसिस पार्ट पे। वीकली चार्ट ये है और कोशिश करूंगा आपको मंथली चार्ट से Cipla के बारे में बताने की। देखिए मंथली चार्ट पे आपने देखा किस तरीके से सिचुएशन जो है बहुत ही पेनफुल देखने को मिल रही है। कब से ये जो है 2015 के टाइम से, जब से फार्मा सेक्टर में गिरावट आई, Cipla में भी बड़ी गिरावट देखने को मिली। और धीरे धीरे आप देखिए कि यहाँ पे ऐसा टाइम आ गया कि अभी जो है लास्ट ईयर यहाँ पे बियरिश क्रॉस भी बन गया। लेकिन मार्च की गिरावट के बाद जब ये स्टॉक 200 मंथ्स के सिंपल मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया और 355 के लेवल से बहुत ही ज़बरदस्त तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है और मैं कहूँगा ज़बरदस्त तेज़ी, इसको पैसा आपका दोगुना कर दिया। अब पैसा आपका दोगुना कर दिया, लेकिन यहाँ पे जब आप देखोगे, अब मैं वीकली चार्ट पे आपको लेके जा रहा हूँ, आ, किस तरीके से सिचुएशन देखने को मिली और कब प्रॉपर एंट्री के मौके यहाँ पे देखने को मिले। देखिए Cipla में जो मेजर एंट्री का मौका था वो यही है कि पहली रैली जो होती है वो तो आपके लिए होती है कि भाई किस तरीके से उसमें इन्वेस्ट करें, तो वो आपको थोड़ा सा मैं कहूँगा अचंभित करती है और मौके नहीं देती है। जैसे कि ये फर्स्ट रैली इसकी थी, फर्स्ट रैली के बाद जो करेक्शन आपका आता है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर मैं Cipla में कहूँ तो एक रिटेल निवेशक के लिए सबसे बढ़िया 600 का लेवल था, क्योंकि ये करेक्शन रिजॉल्व होना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और उसके बाद भी देख लीजिए आप कहाँ तक ये स्टॉक जा चुका है। लेकिन आप अगर और अर्ली एंट्री चाहते हो तो आपको छोटे टाइम फ्रेम में चीज़ें समझनी पड़ेगी, क्योंकि 600 के लेवल पे आपके पास ऑप्टिमाइज्ड मैं कहूँगा बहुत ही बढ़िया रिस्क मैनेजमेंट था। यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है वो 560 के आसपास का था। बुलिश क्रॉस भी इसने वीकली पे बना दिया था, that is a big positive thing. लेकिन अगर मैं लेके चलूँ आपको डेली टाइम फ्रेम पे, ये आपको किस तरीके से चीज़ें बता रहा है देखिए, क्योंकि जब ये वाली तेज़ी आई थी तो भाई रुकने का नाम नहीं था, बड़े बड़े अपर सर्किट लगे थे। और ये मान के चलिए कि अप्रैल में सारे Pharma Stocks ने इसी तरीके की तेज़ी दिखाई थी। लेकिन उसके बाद जो करेक्शन आया था वो करेक्शन आप देख लीजिए, उसके बाद इतनी अपॉर्चुनिटी आई है, सारी simple similar kind of opportunity. उसके बाद देखिए बुलिश क्रॉस बनने के बाद चाहे वीकली हो या डेली हो, आपका अगला करेक्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद देखिए हर बार स्टॉक ने ट्वेंटी ई एम ए डेली के नियर ही देखिए सपोर्ट हमेशा लिया है और स्टॉक वहीं से भागा। That is a big मैं कहूँगा बिग थिंग, आप इसको देखिए। तो ये आपने Cipla के शेयर को देखा किस तरीके से आपको पॉजिटिविटी एक बार वीकली पे बुलिश क्रॉस बन जाए तो ये जो आवरली के स्ट्रक्चर है, डेली के स्ट्रक्चर है, ये आपको मौके देते हैं, अपॉर्चुनिटी देते हैं। तो ये अपडेट देखा, रिजल्ट बहुत ही बढ़िया मैं इसको कहूँगा। लेकिन एक मार्च में, मार्च कहूँगा जून क्वार्टर में जिस तरीके से एफआईआई ने यहाँ पे खरीदारी करी है तो म्यूचुअल फंड ने प्रॉफिट बुकिंग करी है। तो ये अपडेट था Cipla के बारे में, रिजल्ट तो आपने देख लिया। वाइंड अप करता हूँ यहाँ पे वीडियो को, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.